Hello students, welcome to Unacademy Studios, Let's Crack Foundation and NTSE, and we are live with this session. So मैं जो है आप लोग के साथ जो है लिंक एक बार सर्कुलेट कर देता हूँ गाइस। भाई इस सेशन की जो है शुरुआत हमने कर दी है आप लोग के लिए, and just circulating the link with you guys. चलिए भाई, तो आप लोग को लिंक मैंने भेज दिया है, ठीक है। Hi Tushar, hi Shubhra, hi Yash, Laksh, which state? अरे स्टेट तो कल ही बता दिया था बेटा, स्टेट तो कल ही बता दिया था, कल ही हमने इन्फॉर्म कर दिया था। गुजरात का पेपर लेके आया गया है, गुजरात का 2019 का, 2018 का, 2017 का, ठीक है। गुजरात का पेपर बच्चों आसान पेपर होता है एक, तो हम जो है आपके लिए पेपर लेके आए आज, ठीक है। ये तो मैंने कल ही बच्चा आप लोग को बता दिया था, ठीक है। So let's start the session, it's a quiz time and हम जो है सवाल बैक टू बैक करना स्टार्ट कर देते हैं। स्टार्ट करने से पहले बच्चों आपको शेड्यूल बता देता हूं। 11 A M Monday, Wednesday and इस वीक के लिए थर्सडे को जो है आई ओ क्यू जे एस की डीपीपी सॉल्व की जा रही है। ये डीपीपी फिजिक्स गैलेक्सी बुक से बनाई गई है, कॉन्सेप्चुअल एक्सरसाइज से बनाई गई है। दिन में 2 बजे जो है बेटा आपका ntse gurukool एक कोर्स चल रहा है, जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हम अलग-अलग जगह के ntse के कराते हैं। ये वीक जो चल रहा है इसमें हम west zone को कवर कर रहे हैं, उसके अंदर आज गुजरात आपका स्टेट, उसके क्वेश्चंस अपन सॉल्व करेंगे। अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पे बच्चों शाम को 5 बजे क्लास है। यहां एक नया कोर्स स्टार्ट हो चुका है जहां मैं रिवीजन आपको करा रहा हूं। तो बच्चों आज न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन के क्वेश्चंस यहां पर जो है हम प्लस प्लेटफॉर्म पे डिस्कस करने वाले हैं। अपने आप को प्लस प्लेटफॉर्म पे एनरोल करने के लिए R A live referral code का इस्तेमाल करें। 10% फी गाइज आपकी यहां पर रिड्यूस हो जाती है and with study material with doubt solving sessions आप अपनी प्रिपरेशन कर पाते हैं। शाम को 7:45 पे बेटा ntse crash course होगा, इसके अंदर मैं आपको आज ग्रेविटेशन चैप्टर के क्वेश्चंस कराने वाला हूं एंड उसके बाद 1000 NTSE PYQ series जो है यहां पर भी हम ntse के previous year questions in the format of quiz plus platform पे अटेम्प्ट करते हैं। चलिए पूरा कंप्लीट शेड्यूल आपको बता दिया है। ये जो प्लस कोर्स का ट्रैकर मैंने बना रखा है, आप यहां समझ सकते हैं कि अनअकैडमी प्लस प्लेटफॉर्म पे जितने भी कोर्सेज बच्चों मैंने आपको कराए हैं उसमें किस कोर्स में क्या टॉपिक कवर किया गया है। इसके अलावा स्पेशल क्लासेस के लिंक भी आपको ट्रैकर में अरेंज मिल जाते हैं। ये जो ट्रैकर है इसे आप कैसे एक्सेस कर सकते हैं, यूट्यूब के वीडियो के नीचे आपको Rahul Pancholi sir course guide लिखा मिलेगा। With the help of this you can access the tracker, ठीक है। चलिए अनअकैडमी प्लस प्लेटफॉर्म के सब्सक्रिप्शन के बारे में बात कर लेते हैं एंड सब्सक्रिप्शन का जो डिटेल्स है वो आपको डायरेक्टली बताता हूं। अगर आप क्लास सेवेंथ या एट्थ को एंड कर रहे हैं तो आपको दो साल का अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन जो है 21,000 में मिल जाता है। एंड अगर आप क्लास नाइन्थ को खत्म कर रहे हैं तो आप एक साल का अनअकैडमी प्लस का subscription for your foundation NTSE and olympiad journey ले सकते हैं। जैसे आप रेफरल कोड आर ए लाइव यहां डालेंगे गाइस, आपकी जो फी है 10% से रिड्यूस हो जाएगी। एंड यहां पर अगेन 10% से फी रिड्यूस होके ये रिवाइज नंबर ये है जो आपके सामने आ जाएगा। सिमिलरली आप जेई प्लेटफॉर्म या नीट प्लेटफॉर्म का भी जो है सब्सक्रिप्शन लेते वक्त for your fee reduction you can use R A live referral code, आपकी 10% फी गाइस यहां पे रिड्यूस हो जाती है। आइए शुरुआत करते हैं एक बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड पेपर की। ये NTSE पेपर है बच्चों गुजरात का। पहला सवाल आप लोग की स्क्रीन पे ये रहा, एकदम रैपिड फायर में बैक टू बैक आपके सामने क्वेश्चंस होते जाएंगे, ठीक है। तो जितने भी बच्चे हैं, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर हम NTSE यूपी दे रहे हैं, हमें ये देखना चाहिए कि हाँ भाई NTSE यूपी वाले भी इसे देख सकते हैं, बाकी स्टेट जो है जिसमें आप लोग हैं आप लोग भी इसे अटेम्प्ट कर सकते हैं, that will be beneficial for you. चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। पहला सवाल आप लोग की स्क्रीन पे ये रहा। कम ऑन गाइस, पहला सवाल आप लोग की स्क्रीन पे ये रहा। कम ऑन गाइस, फटाफट फटाफट बैक टू बैक सवाल करते चले। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड आसान आसान सवाल आप लोग की स्क्रीन पे आप आने वाले हैं, बिकॉज पेपर ही इजी होता है, तो हम जो है सारे सवाल आप लोग के लिए पेपर के ही लेके आते हैं। यहाँ पे मैं जस्ट जो है आंसर की जो है वो एक बार देख रहा हूं, जिससे कि मैं आप लोग को सारे आंसर्स जो हैं सही सही टाइम पे बताता चलूं साथ साथ में। चलिए, तो मैंने इसकी आंसर की चेक कर ली। अब मैं जो है लौट के आता हूं एंड आप लोग को जो है बताता हूं। और आप बच्चों ने ए आंसर का एब्सोल्युटली करेक्ट, बहुत सीधा सवाल। Train starting from rest attains velocity of 72 kilometre per hour, U zero दे रखा है, v की वेलोसिटी 72, इसे मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, तो ये बन रहा है 20 metre per second in 5 minutes. Then the acceleration, assuming that the acceleration is uniform. कितना आसान सवाल पूछा गया, v minus u by t आपको करना था, तो आप देख सकते हैं 20 माइनस 0, टाइम की वैल्यू जो है 5 मिनट्स, 5 इंटू 60 ये दे रखा है, तो आपका जो आंसर है यहाँ पे, ठीक है, 1 by 15। So that is why A is the correct answer. एकदम सीधा सवाल, सबसे आसान सवाल कहेंगे इसे अभी तक, ठीक है। नेक्स्ट सवाल ये रहा, what is the unit of force? That is the question that is asked in the NTSE. Force की यूनिट क्या है बेटा? गुजरात का पेपर बहुत ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड आता है, गुजरात का पेपर बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड आता है। Unit of force, mass into acceleration, KG metre per second square. I hope सब बच्चों को ऑप्शन सी जो है बहुत ही आसानी से यहां पे दिखाई दे गया होगा, ठीक है। So that is the way you can solve. एक बच्चे ने फिर भी ए दिया है, पिटाई होनी चाहिए। KG metre per second, mass into velocity, momentum है वो, है ना, तो ये गलती नहीं करने का। नेक्स्ट सवाल, थर्ड क्वेश्चन बच्चों ये रहा आप लोग की स्क्रीन पे। What is the mass of 6 kg object on the moon?
हाँ बेटा महाराष्ट्र का 2019 कल हो गया, और भी कराएंगे अपन आपको। यूपी के पेपर में हीट नहीं आता है बेटा, यूपी के पेपर में हीट कभी भी नहीं आता है, ठीक है। तो देखो यार, फालतू का टाइम वेस्ट करने के लिए एक सवाल जो आपको कंफ्यूज करने की कोशिश की गई, पर बच्चे नहीं होंगे क्योंकि उन्हें मालूम है कि मास जो है वो एज इट इज रहता है। वेट अगर होता तो वो वन सिक्स हो जाता, मास एज इट इज रहता। तो क्या पता कुछ बच्चे गलती से वन मार दे, पर वन नहीं होगा, सेम रहेगा, एज इट इज रहेगा, मास विल नॉट चेंज, ठीक है। चलिए आसान सवाल, नेक्स्ट सवाल आप लोग की स्क्रीन पे, चौथा सवाल बच्चों ये रहा। वन किलोवाट आवर किसके बराबर है? One kilowatt is equivalent to, one kilowatt hour is equivalent to, हाँ सोशल थोड़ा सा हार्ड आता है, सोशल साइंस हार्ड आता है, अब बेटा ये कर लेते हैं। तो आपको पता है सर ये जो है रटी रटाई चीज है, three point six into ten to the power six. देखें जरा, three point six ten to the power five गलत, thirty six into ten to the power five एकदम सही, थर्टी सिक्स इंटू गलत गलत। तो three point six into ten to power six होता है, उसे thirty six into ten to the power five भी आप लग सकते हैं। एकदम आसान सवाल। पांचवा सवाल आप लोग की स्क्रीन पे ये रहा, क्वेश्चन नंबर फाइव गुजरात के पेपर का ये रहा आप लोग की स्क्रीन पे। कम ऑन दोस्तों, find the power of a concave lens of focal length two metre. ठीक है, पहली चीज तो यार फोकल लेंथ नेगेटिव होगी क्योंकि ये कॉन्केव लेंस है, कॉन्केव लेंस की पावर जो है नेगेटिव होती है। ठीक है, देखते हैं भाई, बहुत सारे बच्चे ये आंसर दे रहे हैं, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल। बच्चों पावर को किस तरह से लिखा जाता है, वन अपॉन फोकल लेंथ, तो ये फोकल लेंथ है वन बाई टू, ठीक है, विद नेगेटिव साइन, तो that is minus point five D. Metre में ही रखना है और मीटर में ही दे रखा है, that is why A is the answer. एक और बहुत ज्यादा आसान सवाल, छठा सवाल आप लोग की स्क्रीन पे ये रहा, क्वेश्चन नंबर सिक्स। उत्तर प्रदेश का पेपर ऐसा ही इतना ही इजी होता है बेटा। चलिए गाइस, मध्य प्रदेश का भी आएगा, सबका आएगा, टेंशन ही मत लो, बस करते चलो तुम लोग, ठीक है। So guys absolutely correct, central point of a lens is known as, बीचों बीच वाला पॉइंट, सेंटर ऑफ कर्वेचर नहीं यार, प्रिंसिपल फोकस नहीं, ऑप्टिकल सेंटर बेटा, बीचों बीच जो होता है लेंस में, that is known as optical centre of the lens, ठीक है। तो ये चीज आपने देखी। नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं, ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पे। कम ऑन गाइस, राजस्थान का भी बहुत आसान पेपर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने, ऐसा हरियाणा क्यों नहीं आता? महाराष्ट्र का बेटा कल हो गया पेपर।
सो एब्सोल्युटली करेक्ट, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल। For a young adult with normal vision, what is the value of least distance of distinct vision? तो लीस्ट डिस्टेंस बच्चा 25 सेंटीमीटर होता है, ध्यान रखना, एकदम आसान सवाल, ठीक है। तो ये जो है थ्योरेटिकल वैल्यू है, एनसीईआरटी में लिखी होती है, हमें याद होती है। आठवां सवाल बच्चों आप लोग की स्क्रीन पे। Yes, least distance of distinct vision is also known as near point of the human eye. Question number 8, this question आप लोग के सामने स्क्रीन पे ये रहा। बी और सी, बी और सी, बहुत सारे जो है अलग-अलग आंसर आ रहे हैं। बेटा यार ये काम टिंडल ने नहीं किया था। The idea that the sunlight is made up of 7 colours was given by, ठीक है। आपको एक चीज पढ़ाई जाती है न्यूटन्स प्रिज्म के बारे में। न्यूटन ने क्या किया था, एक प्रिज्म ऐसा रखा था और उसके सामने दूसरा प्रिज्म ऐसा रख रखा था। तो ऐसा रखने से क्या हुआ था, लाइट जो है 7 कलर्स में यहाँ पर ब्रेक हुई, उन्होंने यहाँ पे देखा एंड फिर ये लाइट सारी की सारी जो है यहाँ पे आके इस तरह से गिरी एंड फिर सारी की सारी ये होके ऐसे निकल गई थी, ठीक है। तो न्यूटन ने इस तरह से जो है एक एक्सपेरिमेंट करके देखा था, तो light breaks into 7 colours that was told by Newton, ठीक है। तो इसका आंसर भी एक और आसान सवाल। नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं, नौवां सवाल ये रहा आप लोग की स्क्रीन पे। कम ऑन दोस्तों, बेटा महाराष्ट्र का पेपर कल करा दिया आपने, आप जाके देख लो बेटा, है ना। चलिए नाइन्थ क्वेश्चन आप लोग के सामने, calculate the number of electrons constituting 1 coulomb of charge. अरे यार कितना आसान है, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulombs, ठीक है। बचपन में आपको सिखाई गई बात है यूनिटरी मेथड। अगर 1 कूलम लिखना है तो 1 अपॉन ये 1.6 क्रॉस मल्टीप्लाई होकर ऐसे नीचे आ जाएगा, दिस मच ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। जब इसे करते हैं तो 6.25 into ten to the power eighteen, 6.25 into ten to the power eighteen ऐसा आपका सॉल्यूशन निकल के आता है। कौन से ऑप्शन में दे रखा है? So the correct thing that is here is given in option D. Option D बच्चों बिल्कुल सही है। एक और सीधा साधा सवाल आप लोग की स्क्रीन पे हुआ। क्वेश्चन नंबर 10 बच्चों ये रहा, दसवां सवाल। कम ऑन गाइस, तमिलनाडु का भी इजी आता है, सबका इजी आता है, करते करते चलो बस। दसवां सवाल आप लोग की स्क्रीन पे ये रहा।
If the value of resistance is doubled the current gets, क्या होगा भैया? ओम्स लॉ लगाया जाएगा, V is equals to I R, ठीक है। अगर आपने रेजिस्टेंस की वैल्यू को डबल किया है तो करंट के साथ क्या होना चाहिए? अगर ओम्स लॉ एप्लीकेबल है तो आप क्या बोलेंगे, बोलेंगे कि बैटरी जो है एक्सटर्नल जो वोल्टेज है वो कांस्टेंट है, एंड अगर आप रेजिस्टेंस को डबल कर रहे हो तो करंट रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। तो current will be halved, so that is why A is the correct answer. Straight forward सवाल, एक और आसान सवाल आपने यहां पर पेपर में देखा। क्वेश्चन नंबर 11 गुजरात NTSE 2019 का ये रहा। चलिए ये सवाल करते हैं। An electric bulb is connected to a 220 volt generator. Current is 500 milliampere. What is the power of the bulb? इसकी पावर क्या होगी बताएं भाई। बेटा उत्तर प्रदेश हो गया है, अब दोबारा नहीं कराएंगे हम यहां पे। उत्तर प्रदेश पिछले वीक करा दिया है हमने, अब नहीं कराएंगे दोबारा। सो एब्सोल्युटली करेक्ट, बहुत आसानी से आप कर सकते थे। पावर की वैल्यू होती है sir V into I, V जो है 220 गिवन है, करंट जो है 500 मिली एम्पियर, मतलब 500 डिवाइड बाय 1000, तो ये 1/2 लिखा हुआ है, that is 110 watt is the correct answer, ठीक है। तो that is the correct answer, आप देख सकते हैं सी आंसर यहां से सही निकल के आ रहा है। सीधा साधा सवाल, आसान सवाल, ठीक है। 12वां क्वेश्चन ये रहा आप लोग के सामने। What is the melting point of tungsten used for making bulb filaments? ठीक है, मेल्टिंग पॉइंट ऑफ टंगस्टन। हाँ भाई, गुजरात का कट ऑफ 180 के ऊपर जाता है। अब देखो ये ऐसा सवाल मैं बोलूंगा यार नहीं पूछना चाहिए था, ऐसा सवाल जो है नहीं पूछना चाहिए था, बिकॉज बच्चों को ये वैल्यू याद थोड़ी होती है, ये वैल्यू याद थोड़ी होती है, ठीक है। अब देखो A B C D, A B C D सारे आंसर तुम लोग मार रहे हो यार, ठीक है। अब मैं आपको बताऊं इस सवाल के साथ क्या रहा था। ये सवाल जो है इसका अगर एग्जैक्ट आंसर आप देखोगे, वैसे भी बच्चों को तो याद रहता नहीं है यार ये सब, 3422 डिग्री सेल्सियस ये करेक्ट आंसर है। मुझे बहुत अजीब सा लगा यार, 3350, 3380, 3550, 358, इतने क्लोज आंसर्स देने नहीं चाहिए थे। पहली बात तो हम कभी भी बच्चों से एक्सपेक्ट नहीं करते हैं कि वो एग्जैक्ट वैल्यूज ध्यान रखे। तो ये मेल्टिंग पॉइंट ऑफ टंगस्टन रहता है, ठीक है। इन्होंने सारे ऑप्शन गलत दिए थे एंड गुजरात के पेपर में ये बोनस जो है, बोनस गया था सवाल, ये बोनस किया गया था ये सवाल, ठीक है। तो देख लीजिए गाइस। सर क्या मैं अभी ntse की प्रिपरेशन स्टार्ट करूं तो क्या ntse क्रैक कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है ये सवाल बेटा बोनस गया था यहाँ पे, मैंने आपको बताया। नेक्स्ट सवाल आप लोग की स्क्रीन पे ये रहा।
महाराष्ट्र का टॉपिक प्लीज बेटा कल हो गया, अब नहीं होगा, आज नहीं होगा। आज गुजरात, आज देखो बच्चों जितने भी तुम लोग बात कर रहे हो तो मैं बता देता हूं, गुजरात 2019, 18 एंड 17 इनके लेके आया हूं, तो इन्हीं के तो कराऊंगा ना यार, ठीक है, समझो इस बात को, यही है आज, है ना, यही है। A solar typical cell can produce about dash watt of electricity. कितना अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी ये प्रोड्यूस कर सकता है? तो गाइस अगेन अगेन एक थ्योरेटिकल सवाल है जो गाइस आपको वैल्यू याद रखनी है। तो एक जो सोलर टिपिकल सेल होता है वो 0.7 वॉट, ठीक है। अब बच्चे बोलेंगे सर ये कैसा, ठीक है, एनसीईआरटी की किताब में जो है ये चीज लिखी हुई है, तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है। And it's a theoretical question, नहीं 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 0.6 नहीं है। सो यहां जो आंसर है D is the correct answer, D is the correct answer. एक सोलर सेल, ठीक है, तो अगर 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 अपन देखें भी सही एनसीईआरटी जो है बुक में क्या लिख रखा है इसके बारे में, ठीक है, एक बार उसके ऊपर भी विचार कर लिया जाए। तो भाई एक बार इसको चेक किया जाए यार, इनका जो है आंसर सही है या नहीं, ठीक है। तो हमें जो है देखना पड़ेगा कि ये जो है सही आंसर बता रहे हैं या नहीं बता रहे हैं, ठीक है। So as per the given answer it can produce about 0.7 watt of electricity, ठीक है। सो यही भैया यही लिखा जाता है किताबों के अंदर, ठीक है। ये जो है सोर्सेज ऑफ एनर्जी चैप्टर से जो है, सोर्सेज ऑफ एनर्जी चैप्टर से है ये सवाल, सोर्सेज ऑफ एनर्जी जो है इसके अंदर बताया जाता है ये। Page number 250, okay sir state wise थोड़ी स्ट्रेटेजी बताएं प्लीज, लाइक उत्तर प्रदेश। बेटा एक काम कर, ये सवाल अटेम्प्ट कर ले, स्ट्रेटेजी किसी और सेशन में बात करेंगे अपन, है ना। पीवाईक्यू कहां से मिलते हैं ये सब इंटरनेट पे पड़े, तुम खुद भी देख सकते हो, ठीक है। सो ये जो है पेज नंबर 250 पे है, ओके। बेटा स्टेट वाइज कट ऑफ जो है, स्टेट वाइज कट ऑफ जो है आप गूगल पे सर्च कर सकते हो, डायरेक्ट गूगल पे सर्च कर लेना, आपको मिल जाएगा। एक एक चीज तुम्हें बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, let's try to focus on the questions only, ठीक है। तो भाई एज पर दिस ये जो आंसर है 0.7 वॉट है। चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। अब 2018 का पेपर आप लोग के सामने ये रहा, ठीक है। तो हम जो है सवालों को जो है सॉल्व करने पे सारा फोकस करते हैं। मैं ट्राई करूंगा कि मैं आपके कमेंट्स ना पढ़ूं चैट बॉक्स में, इग्नोर करूं कमेंट्स को, जिससे कि हम फोकस कर सकें सवालों पे, ठीक है। तो गाइस एक बहुत इंपॉर्टेंट सजेशन, प्लीज क्वेश्चंस करते चलें, मैं आपकी जो है चैट जो है उसे नहीं पढ़ने की कोशिश करूंगा, ठीक है। इसकी भी आंसर की आप लोग के सामने निकाल के लिख देते हैं, उसके बाद आपको सारे आंसर्स बैक टू बैक बताते जाएंगे। एक सीधा साधा स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल, चलिए कम ऑन देखते हैं इसका आंसर जो है सब बच्चों ने वैसे दे ही दिया होगा, बिल्कुल सीधा साधा सवाल था। तो ए ए ए ए बच्चे कह रहे हैं आंसर। देखिए भाई what is the speed of light in glass, ठीक है। अब देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास क्या होता है, थ्री बाई टू, ठीक है, ये अपने को पता होता है। एंड हम क्या कहते हैं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैसे दिया जाता है, C divide by velocity in that medium. तो ये लिखा हुआ है three by two is equals to three into ten to the power eight velocity in that medium. बेटा कैंसिल हुआ, इससे velocity in the medium two into ten to the power eight हो गई। ये बहुत सिंपल सवाल है, स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल अगेन। तो गुजरात का 2018 का पेपर हम यहां देख रहे हैं, 15 सवाल ये रहा आप लोग की स्क्रीन पे, 15 क्वेश्चन ये रहा। जितने भी बच्चे हाय हेलो कह रहे हैं, नमस्ते कह रहे हैं, गुड आफ्टरनून कह रहे हैं, सबको मेरा हाय हेलो नमस्ते गुड आफ्टरनून गुड इवनिंग। चलिए let's, let's focus on the questions, upon back to back सवाल करने की सारी कोशिश करते चलते हैं। Which equation not represent Snell's law, ठीक है, तो यार ये तो बिल्कुल सही है, N one sine theta one is equals to N two sine theta two, चलो भैया ये सही है। एंड सर ये वही तो लिखा है, उल्टा कर दिया बस, ये भी तो वही लिखा है, सब सेम बातें लिखी हैं, सेम है सेम है सेम है। N one sine theta two, so यहां पर इन्होंने कुछ चीजें बदल दी है, गलत कर दिया है, so that is why it is wrong and you need to tick this that this is the correct answer. चलिए नेक्स्ट सवाल पे, 16 सवाल ये रहा आप लोग के सामने, देखते हैं कितने बच्चों को ये चीज याद है या नहीं याद है। बेटा मयंक चौबे, आपको एक सजेशन है कि अपन, मैं आपके कमेंट्स को अभी नहीं पढ़ रहा हूं, अपन बाद में बात करेंगे, पहले सवाल कर लेते हैं ना। बहुत ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल है यहाँ के, देखते हैं कितने बच्चों को ये चीज याद है। सो एब्सोल्युटली करेक्ट यार, फरवरी 28, 28 फेब को जो है, 28 फेब को जो है नेशनल साइंस डे मनाया जाता है। तो हमें एज इन, अगर यार हम साइंस के विद्यार्थी हैं, साइंस के छात्र हैं, तो हमें ये चीज याद भी रखनी चाहिए, मैं आपको बता देता हूं। So please remember this thing. Next question ये रहा आप लोग के सामने, 17 सवाल आप लोग के सामने ये रहा। When a milky and cloudy layer is formed on the eyelids of old age person, they, lo-, they lost their vision partially or completely. This type of situation is called. अगर लॉस ऑफ विजन हो जाता है तो ये सिचुएशन क्या कहलाई जाती है? एब्सोल्युटली करेक्ट, ये बात ध्यान होनी चाहिए कि यही चीज कैटरेक्ट कहलाई जाती है। नेक्स्ट सवाल आप लोग की स्क्रीन पे ये रहा, क्वेश्चन नंबर 18 बच्चों।
हाँ मोतियाबिंद कहते हैं इसे, मोतियाबिंद, सही बात एकदम, ठीक है। Determine the equivalent resistance between points X and Y in the following circuit and we don't have the circuit, ठीक है। तो ऐसे में जो है अब हमें दारमदार उठा के जो है सर्किट ढूंढ के आप लोग के सामने बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो कहां गया? अच्छा पेपर में भी नहीं दिए थे, वाह भैया वाह। तो ये जो पेपर है इसके अंदर भी नहीं पड़े हुए हैं, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। हम जो है तुम लोग के लिए एक ऑप्शन बनाते हैं यहाँ पे। इससे पहले वाला सवाल जो था इसका B is the correct answer था। अब इसके अंदर तुम्हारे बनाते हैं, क्या बोलते हैं, equivalent resistance between the points X and Y in the following circuit. चलो यार तुम कर लो, यहाँ पे तुम्हें दे देते हैं तुम्हें करने के लिए, ठीक है। पंद्रह है, दस है, पांच है, पांच है, दस है, चलो सॉल्व करो, बताओ। तुम लोग के लिए सर्किट बना दिया है मैंने यहाँ पे, ठीक है। So that is how this circuit is there. मैंने आप लोग के लिए सर्किट बना दिया है, ये सर्किट है। गुजरात के हिसाब से तो इतना ही आसान आएगा यार, ये भी या फिर डिफिकल्ट हो जाएगा, ये भी, ये भी डिफिकल्ट हो जाएगा नहीं तो, है ना। तो गुजरात के हिसाब से तो इतना ही आसान आएगा यार। सो एब्सोल्युटली करेक्ट जो है, ये पंद्रह हो जाता है, ये पंद्रह हो जाता है, ये पंद्रह हो जाता है, fifteen by three. So correct answer was option A. तो उस हिसाब से जो है मैंने आपको ये बता दिया। वैसे बिल्कुल सीधा साधा सवाल। नेक्स्ट सवाल जो है नाइनटीन सवाल आप लोग की स्क्रीन पे ये रहा। Which formula is not correct for resistance? इनमें से गलत, गलत फॉर्मूला कौन सा है? You need to tick on the wrong formula. बेटा मैं टफ कैसे दूं, जो गुजरात ने दिया है, गुजरात का ही पेपर दे रहा हूं तो वही दे दिया तुम्हें यार, है ना। तो जो पेपर है वही का वही करवाएंगे तुम्हें, ऐसा नहीं करेंगे कि पेपर गुजरात का बोल के हरियाणा करवा दिए। अनअकैडमी प्लस पे study material will be provided you in the soft copy in PDF format, जहां हम मटेरियल को अपलोड कर देते हैं, बच्चा उस कंटेंट को यूज कर सकता है, ठीक है। सो देखो यार, which is formula is not correct बोला गया है, तो ये देखो ये क्या लिखा हुआ है यार, ठीक है। इसको जरा चेक करने की कोशिश करते हैं। ये W is equals to R और ये आई स्क्वायर टी लिखा हुआ है, ठीक है। ओ भैया ये क्या बना दिए है, power is equals to V square by R, ये तो बिल्कुल सही है। R is equals to I square T, ये पता नहीं क्या बना दिए। तो यार ये तो बिल्कुल सही गलत लग रहा है, दिस इज नॉट करेक्ट, तो ये जो है करेक्ट नहीं लग रहा। ये जो है power is equals to I square R, ये बिल्कुल सही होता है, तो ये जो है ये भी सही है, तो ये तो आंसर नहीं हो सकते, ठीक है। ये क्या लिखा है यार, ठीक है, चलो ये मुझे अब समझ में आ गया। ये लिखा है W by T is equals to I square R, ठीक है। Work done per unit time, यही तो पावर होता है, तो power is equals to I square R, तो ये भी सही लिखा हुआ है, ठीक है। गलत क्या है, ये तो कुछ होता ही नहीं है यार, तो C is the wrong one, हमें रॉन्ग वन को यहाँ पे चूज करना था। तो इस तरह से लिखा हुआ था डब्ल्यू बाई टी मतलब work done per unit time. Next सवाल बच्चों ये रहा आप लोग की स्क्रीन पे twenty, the unit of electrical potential differences, electric potential difference की यूनिट क्या है?
देखो तुम लोग को दोबारा बता देता हूं, नॉर्थ जोन में जितनी भी स्टेट आते हैं वो हो चुके हैं, west zone अभी चल रहा है, वेस्ट के बाद साउथ जोन आएगा, साउथ के बाद जो है ईस्ट जोन आएगा। कौन सा स्टेट कौन से जोन में आता है ये तुम T dot M E Let's Crack Olympiads इस टेलीग्राम चैनल पे एक पिक्चर शेयर किया गया था मेरे द्वारा, वहां जाके आप देख सकते हो। अब मत पूछना ये बात कि कौन सा स्टेट किधर आता है, वो नहीं बताऊंगा मैं, ठीक है। चलो ये सवाल करने की कोशिश करते हैं। एब्सोल्युटली करेक्ट, बिल्कुल सिंपल सवाल। इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल की यूनिट क्या होती है? Delta V is equals to W by Q हमें पता होता है, तो ये joule per coulomb. Joule per coulomb कौन से ऑप्शन में दिख रहा है सर? बी में दिख रहा है, so B is the correct answer. इतने आसान सवाल। नेक्स्ट सवाल आप लोग की स्क्रीन पे बेटा क्वेश्चन नंबर 21 ये रहा। एक बच्चा पूछ रहा है बिहार का कब आएगा? बेटा देख तेरे सामने लिखा हुआ था पिछली वाली स्लाइड पे, मैं नहीं बता पाऊंगा अभिजीत बिहार का कब आएगा। A car accelerates uniformly from 18 to 36. ये क्या है भैया? 18 का मतलब 5 मीटर पर सेकंड एंड ये कितना है 10 मीटर पर सेकंड, ठीक है। Acceleration is equals to v minus u by t. इतना आसान सवाल पूछे हैं भैया, देखो तो इससे साफ साफ दिख रहा है आपको 1 metre per second square is the correct answer. सीधा साधा स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल, A was the correct answer. Question number 22 बच्चों ये रहा आप लोग की स्क्रीन पे। What is the SI unit of momentum? Momentum की एसआई यूनिट क्या है? What is the SI unit of momentum? D भी दिए कुछ बच्चे आंसर, ऐसा मत करो यार। मोमेंटम क्या होता है? Mass into velocity, KG into metre per second, that is the correct answer. So C was the correct answer. एकदम सीधा सवाल, 23वां सवाल आप लोग की स्क्रीन पे। What is the mass of the moon? अब यहां फंस सकते हो यार तुम। बेटा आलोक सिंह स्ट्रेटेजी वगैरह मत पूछिए, सवाल कर ले यार अभी, क्योंकि कुछ नहीं होता है स्ट्रेटेजी वगैरह, तुम जितनी बार भी पूछते हो तुम सवाल अटेम्प्ट करो सबसे पहले, ठीक है। मत पूछ बेटा आलोक स्ट्रेटेजी। सर क्या कभी कोई क्वेश्चन NTSE का PYQ रिवाइज हुआ है? हाँ हुआ है बेटा, अब अटेम्प्ट कर ले अब सवाल। 22 क्वेश्चन में एच है किलोमीटर नहीं, ठीक है, केजी मीटर पर सेकंड यही होता है यार, अब पता नहीं तुमने क्या याद कर लिया, ठीक है। 23 सवाल देखते हैं।
तो भाई देखो, आपको मास ऑफ अर्थ पता है क्या? नहीं पता तो याद रखना, six into ten to the power twenty four K G है ना। अब जो है ना यहां पर बाकी मासेस भी आप लोग के सामने लिख रखे हैं इन्होंने। एंड जो मास ऑफ मून होता है ना उसको याद करने का तरीका बता रहा हूं, एम बाई एटी के आसपास होता है ये, इसका जो है वन बाई एटी होता है, ठीक है। तो mass of moon is equals to one upon eighty times of mass of earth, ठीक है। तो आप बोलेंगे six divide by point eight, ये ten to the power twenty two हो गया। तो six divide by point eight करेंगे तो ये सिक्सटी डिवाइड बाय एट लिखा हुआ है, ठीक है। तो इससे कितना आ जाएगा, seven point five into ten to the power twenty two, इस तरह से। अगर मैं आपको एग्जैक्ट बताऊं ना तो ये एम वन बाई एटी वन होता है, पर वन बाई एट्टी करीब जो है आप याद रख सकते हैं। तो सेवन पॉइंट फाइव जो है ये रहा, इससे आपको आंसर बी दिखाई दे रहा है। तो वन बाई एटी होता है, ये याद रखना। हाँ एग्जैक्ट वैल्यू बताऊं तो उस बच्चे ने भी चैट बॉक्स में अभी मैंने देखा ये बात लिखी है। अगर एग्जैक्ट वैल्यू बताऊं तो वन बाई एटी वन जो है आप इसे याद कर सकते हैं, वन बाई एटी वन। वो तो कैलकुलेशन इजी करने के लिए मैंने वन बाई एटी आप लोग को लिख दिया था, बट वन बाई एटी वन जो है ये एग्जैक्ट है, ठीक है। वन बाई एटी वन इसका आंसर होता है यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट सवाल पे, ये रहा ट्वेंटी फोर्थ सवाल। सर आप अपना जीमेल बताओ प्लीज। बेटा मैं जीमेल नहीं चलाता बेटा, I am not using any Gmail right now. हाँ ये NTSE क्वेश्चन है बेटा। चलिए नेक्स्ट सवाल आप लोग की स्क्रीन पे, ये है ट्वेंटी फोर्थ सवाल गुजरात के दो हज़ार अठारह के पेपर का, ये रहा। हाँ कल ओपी क्वेश्चंस आएंगे बेटा आप लोग के सामने। चलिए देखते हैं कितने बच्चे कर पाते हैं। Boy of mass 50 kg runs a staircase of 45 steps in 9 second. If the height of each step is 15 centimeter, find his power. ठीक है, चलिए तरीका बहुत ही आसान, power is equals to M G H divide by T. Mass कितना है बॉय का 50, जी की वैल्यू कुछ बोले हैं क्या, ये 10 लेने को बोले हैं। एंड हाइट कितना है, स्टेयरकेस ऑफ 45 स्टेप्स, 45 स्टेप्स है एंड हर स्टेप का हाइट कितना है 15 सेंटीमीटर। तो 15 डिवाइड बाय 100 करेंगे मीटर में कन्वर्ट करने के लिए, एंड टाइम लगा 9 सेकंड्स। तो बच्चों देखो कैसे कट गया, ये 2 टाइम्स गया, ये गया, ठीक है। अब कैसे लिख सकते हैं, ये 5 टाइम गया, 25 मल्टीप्लाई बाय 15, ठीक है। तो ये जो है 375 आता हुआ यहां पर आंसर दिख रहा है इसकी हेल्प से, 375 वॉट। दैट इज वाई हम कह सकते हैं D is the correct answer. आसान सवाल, ये तरीका इस सवाल को सॉल्व करने का। चलिए 25वां सवाल ये रहा आप लोग की स्क्रीन पे। नहीं बेटा मैं कॉन्टैक्ट नंबर नहीं डिस्ट्रीब्यूट कर सकता, I can not distribute my contact number right now.
मयंक चौबे, आपसे गुजारिश है आप सवाल कर लीजिए, चैट बॉक्स यूज करने का नहीं यार बेटा। सो सी देखो कुछ जगह के कुछ कोड ऑफ कंडक्ट होते हैं, तो मैंने जो आपको बात बताई एकदम सही है, तो we can not distribute the numbers, तो इसलिए आपको मैं एक रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अच्छे से कर लो ये सवाल, बिकॉज इसके अलावा कोई और ऑप्शन है ही नहीं ना अपने पास यार। When we go from solid to gaseous state, speed of sound, ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखना यार कि स्पीड ऑफ साउंड जो है सॉलिड के अंदर सबसे ज्यादा है, फिर उसके बाद जो है लिक्विड के अंदर है, फिर गैस के अंदर है, ठीक है। तो ये इस तरह से अपन कर सकते हैं, सॉलिड लिक्विड गैस। तो जब आप सॉलिड से बेटा लिक्विड में जाते, गैसियस स्टेट में जाते हैं तो velocity will decrease, that is why C is the correct answer. ये तरीका है, ये मेथड था सॉल्व करने का, सिंपल सी बात। चलिए छब्बीसवां क्वेश्चन गुजरात के 2018 के पेपर का, 26 सवाल बेटा ये रहा आप लोग की स्क्रीन पे। एक बच्चा 21 क्वेश्चन में कुछ कह रहा है, उसकी बात भी देखेंगे बिल्कुल। सीधा सवाल, 100 मीटर को नैनोमीटर में बदल रहे हैं बेटा, ध्यान रखना 1 metre is equal to ten to the power nine minus nine nanometre, ठीक है। अब जो है, अब जो है यहां पर जो है किस तरह से बदल गया है, यहाँ पे ये क्या किए हैं, ये, ये क्या किए हैं, ठीक है, ये क्या कर दिए हैं। अरे हमें तो गलत लग रहा है यार, हमें तो गलत लग रहा है, यहाँ पे ध्यान से देखो क्या गलती किए हैं ये, ठीक है। नहीं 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 नहीं, कुछ तो, कुछ तो गलती की है, कुछ तो गलती की है। तो जरा इसके, इनके पेपर को देखते हैं कि क्या जो है पेपर में डाला था इन्होंने, इनका एग्जैक्ट पेपर क्या है, ठीक है। मतलब मैंने उल्टा लिखा है, 1 नैनोमीटर जो है वो है 1 nanometre is equal to ten to the power minus nine है, ठीक है। अच्छा ये, अच्छा उल्टा, ओ my God, oh my God, ये उल्टा लिखा हुआ है, एक, एक सेकंड बेटा, इससे जो है ये नैनो आएगा, ये मीटर आएगा, ठीक है। तो ये जो है ये मैंने उल्टा डाला है, माय मिस्टेक। अब जो है अच्छा अब कन्वर्ट करना देखो, तो अब आपने बोला सर इसे इधर लेके जाओ तो पॉजिटिव आंसर आना चाहिए। अच्छा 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 समझ रहे हैं, ten to the power nine minus nine इधर गया, नैनोमीटर, वाह यार इजी सवाल पर फालतू में टाइम वेस्ट करा दिया। टेन टू द पावर नाइन ये जो है 1 मीटर के अंदर ऐसा होता है, ठीक है। तो 100 में क्या होगा, टेन टू द पावर इलेवन हो जाएगा, that is why B is the correct answer. तो हाँ ये भाई फालतू का टाइम वेस्ट करा दिया, 1 nanometre is equal to ten to the power minus nine metre ना, तो आपने इसको जो है यूनिटरी मेथड से चेक किया तो ये टेन टू द पावर इलेवन बन गया, ठीक है। तो वाओ अच्छा सा जो है कंफ्यूज करने का तरीका। नेक्स्ट सवाल आप लोग की स्क्रीन पे ये रहा, 27 सवाल ये रहा। तो ये गुजरात के 2017 का पेपर चालू हो गया है, इसके आंसर की भी आप लोग के सामने लाइव निकाल देते हैं, देन मैं आपको सारे आंसर जो है हाथों हाथ बताता जाऊंगा। Let's try to attempt this question. आसान सवाल लग रहा है, स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल दिख रहा है ये वाला भी एक।
चलिए जस्ट अ सेकेंड, मैं इसकी आंसर की जो है आप लोग के लिए निकाल रहा हूं। कम ऑन गाइस, तो ये सवाल जो है इसको किस तरह से अटेम्प्ट कर सकते हैं देखते हैं यहाँ पे। सर आप, हम आपसे कैसे बात कर सकते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस है। सवाल बहुत इजी है सर जी, सब आता है, क्वेश्चन भी लग रहे हैं और चैट भी कर रहे हैं, ठीक है, वेरी गुड बेटा, आप मेरे से यहीं पर बात कर लो, अभी के अभी अपन बात कर लेंगे। तो ये जो है, for which of the following physical quantities it is necessary to indicate direction along with its magnitude. अब देखो स्पीड क्या है, ये तो स्केलर है, स्केलर है। पाथ लेंथ मतलब डिस्टेंस है, ये भी स्केलर है आपका, ठीक है। Then displacement is a vector quantity, vector quantity में हमेशा आप डायरेक्शन बताते हैं, तो ये सी करेक्ट हो जाता है। टेम्परेचर, टेम्परेचर अगेन जो है स्केलर है, it is not a vector quantity. तो वेक्टर क्वांटिटीज में आप डायरेक्शन बताते हैं। ये क्वेश्चन नंबर 28 आपकी स्क्रीन पे ये रहा गाइस। बेटा आज 39 क्वेश्चन है, देखो एक घंटे की क्लास रहती है अपनी, हमेशा टेंशन ही मत लो, तुम करते चलो, है ना। सर मेंटी क्यों नहीं लेते? अरे यार देखो एक फॉर्मेट है, इसको इस तरह से कर रहे हैं, मेंटी नहीं होता है इसके अंदर ना। सिंपल सवाल, which Newton's law of motion gives magnitude of force? कौन से लॉ से जो है मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स आपका निकल के आता है? तो आपको पता है कि सर मैग्नीट्यूड जो है F net is equal to M A net, second law से मैग्नीट्यूड निकलता है, so that is why B is the correct answer. इतना आसान सवाल 2017 के पेपर का। ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन बच्चों ये रहा आप लोग की स्क्रीन पे, twenty ninth question, come on guys, ये सवाल करने की कोशिश करें। Which of the following physical quantity is a scalar quantity? Mass, force, impulse of force, momentum. इनमें से स्केलर क्वांटिटी कौन सी है? अब यार बी आंसर क्यों दे रहे हो तुम, ठीक है, स्केलर पूछा है बेटा, स्केलर क्वांटिटी पूछा है इसके अंदर। एंड मुझे लग रहा है कि क्वेश्चन स्किप हो गया क्या? अच्छा 27, ये सी हो गया, ये वाला बी हो गया, नहीं हुआ स्किप, ठीक है, तो स्किप नहीं हुआ। तो स्केलर क्वांटिटी कौन सी है बेटा, ये सबको पता होता है। मास जो है इसका कोई डायरेक्शन नहीं होता, मास स्केलर क्वांटिटी होती है। So that is why A is the correct answer. Straight forward सवाल, बहुत आसान सवाल अपन को देखने को यहां मिल रहे हैं। थर्टी क्वेश्चन बच्चों ये रहा आप लोग के सामने। Give the SI unit of density, give the SI unit of density. अब मैं आपको बता देता हूं, ये जो क्वेश्चन था इसके अंदर मैंने कुछ करेक्शन किया है। पेपर के अंदर जो यूनिट्स आई थी वो मैं आपको बताता हूं। पेपर के अंदर जो है 2017 का ये पेपर है एंड इसकी जो यूनिट्स उन्होंने डाल के दी थी, हाँ, तो मैं आपको बता देता हूं जो लास्ट यहां पर जो है बहुत सारे बच्चे सही आंसर दे ही रहे। ये जो ऑप्शन था ना, उन्होंने पेपर के अंदर जो है गलती से केजी पर मीटर डाल के दे दिया था। ये 2017 के पेपर में बोनस रहा था, बट जब हम क्वेश्चन अपलोड कर रहे थे तो हमने इसे आप लोग के लिए कन्वर्ट करके ठीक कर दिया, बिकॉज एक कॉमन सेंस वाला question, KG per metre cube is the answer. Density जो है मास पर यूनिट वॉल्यूम होती है। तो गुजरात का पेपर, गुजरात वाले जितने भी बच्चे इसे देख रहे हैं, so you can understand, you can feel that Gujarat का NTSE पेपर कितना स्ट्रेट फॉरवर्ड आ रहा है अपना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल, ये रहा क्वेश्चन नंबर 31। हाँ, इतना इजी पेपर कभी नहीं मिलेगा। वेरी गुड बच्चों, इतना इजी आपको मुझे नहीं लगता राजस्थान में भी मिलेगा, एमपी में भी मिलेगा। सबसे आसान पेपर गुजरात का, स्ट्रेट फॉरवर्ड। चलिए कम ऑन बच्चों, what is the full form of PNG? PNG क्या है? सीएनजी सब लोग जानते हैं, compressed natural gas. What is PNG guys? Impulse of force. ठीक है, देखो बेटा, इंपल्स ऑफ फोर्स क्या होता है? अच्छी बात बोली इसने, impulse is equals to F delta T. ठीक है, ये है impulse of force, F into delta T, ये इंपल्स ऑफ फोर्स कहलाया जाता है। नेक्स्ट सवाल जो है इस पे चलने से पहले जरा देखते हैं इसका आंसर जो है क्या देना चाह रहे हैं बच्चे। बहुत सारे बच्चे ए भी दे रहे हैं, बी भी दे रहे हैं। What is the full form of PNG? ठीक है, petrol natural gas, pressurise natural gas, pipe natural gas, pure natural gas. तो ये जो है, अब देखो इसमें अपने दिमाग में विचार आना चाहिए कि पीएनजी का फुल फॉर्म क्या है। पीएनजी का फुल फॉर्म क्या है? ठीक है यार, मुझे तो जो है सारे के सारे गलत लग रहे हैं यार। ठीक है, मुझे तो जो है सारे के सारे जो है यहां पर अब गलत लग रहे हैं यार। सही है भाई, सही है, नहीं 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 नहीं, ठीक है, तो तुक्का मत मारो, जो इसका आंसर है, जो इन्होंने आंसर की में दे रखा है, that is the correct answer. So I was just checking that इनका आंसर सही है। Pressurise natural gas, pressurise natural gas ही कहते हैं। ठीक है, सो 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 जो है pure natural gas, pipe natural gas भी नहीं है, पेट्रोल नेचुरल गैस भी नहीं है। देखो ये तो बहुत ही अजीब सा ऑप्शन था, ए तो किसी को नहीं देना चाहिए था। Pressurise natural gas, so as per the answer की उन्होंने बी दे रखा है, B is the correct answer. Next सवाल 32 सवाल ये रहा आप लोग के लिए सामने।
वैसे, वैसे मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, जो, जो मैं जो है देख पा रहा हूं ना, if I do the Google तो पीएनजी का जो है पाइप्ड नेचुरल गैस ये आता है, ठीक है, बट आई डोंट नो इन्होंने आंसर की के अंदर प्रेशराइज्ड क्यों दे रखा है, ठीक है, तो ये थोड़ा एम्बिग्यूटी वाला क्वेश्चन लग रहा है मुझे, ठीक है, इससे पहले वाला सवाल, बिकॉज इन्होंने गुजरात के ntse ने जो है इसका आंसर प्रेशराइज्ड नेचुरल गैस दिया है, but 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 as per this solution, as per this जो हमने देख रहे हैं पाइप्ड नेचुरल गैस यही लिखा हुआ मिलता है हर जगह, हर जगह अगर आप देखेंगे, सर्च करने की कोशिश करेंगे तो ये एक एम्बिग्यूटी वाला, ठीक है सर, पाइप नेचुरल गैस ही होगा, ठीक है। तो अगर आप सर्च करेंगे तो इन्होंने जो है पाइप नेचुरल गैस हमें आंसर की जो है ऐसा नहीं दे रखा है इन्होंने, बट गूगल करेंगे कहीं भी और सर्च करेंगे तो पाइप नेचुरल गैस ही आंसर आता है। They have given the answer as pressurised natural gas, ठीक है। तो यार मुझे तो गलत लग रहा है, मुझे लग रहा है सी ही होना चाहिए, बिकॉज हमने भी जो है पाइप्ड नेचुरल गैस जो है वही जो है पास्ट में सुन रखा है, तो आई विल सजेस्ट यार ये, ये ऑप्शन गलत है, ठीक है। चलिए थर्टी सेकंड सवाल जो बात करी थी, which Newton's laws of motion define force, force को किस लॉ ने डिफाइन किया? एब्सोल्युटली करेक्ट, फोर्स को जो है फर्स्ट लॉ ने डिफाइन किया है। बच्चे क्या सोचते हैं कि सर फोर्स जो है F net is equals to M A net, ये सेकंड लॉ से डिफाइन हुआ। नहीं बेटा, सेकंड लॉ से मैग्नीट्यूड निकल के आता है, but force is defined, force is defined with the help of first law, ठीक है। तो प्लीज इस बारे में इस चीज को ध्यान रखना। ये सवाल आपका गुजरात का क्वेश्चन हुआ। नेक्स्ट सवाल ऑफ गुजरात 2017 ntse का गुजरात का क्वेश्चन। कम ऑन गाइस, ये रहा आप लोग के सामने। कम ऑन दोस्तों, ठीक है, इतने नाइंसाफी मत किया करो। 102 लोग लाइव होके, ठीक है, इतना जबरदस्त सेशन अटेंड कर रहे हो। So keep supporting, keep liking, वो जरूर क्लिक करते रहो, ऐसा करते रहो। हम निरंतर ये सेशंस आप लोग के लिए रन कर रहे हैं, ऐसे ही रन करते रहेंगे। एंड ये जो लाइक बटन है इसे जरूर हिट करके इसे इंक्रीज जरूर करो बच्चों, है ना, ठीक है, इसमें कंजूसी मत किया करो तुम लोग। चलिए नेक्स्ट जो है डेंसिटी ऑफ वाटर। अब देखो यार, ऐसे स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल पेपर के अंदर आ रहे हैं, हम आपको सीधे पेपर से जो है क्वेश्चंस लाके डाल के यहाँ पे करवा रहे हैं। सो एब्सोल्युटली करेक्ट, सब बच्चों को मालूम है 1000 केजी पर metre cube, that is the correct answer. तो ये एकदम सही आंसर है। नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 34, ये रहा आप लोग की स्क्रीन पे। Come on, 34th, what is the orbital period of Halley's comet? यार ये सवाल भी पेपर के अंदर आया था, हैलीज कॉमेट का ऑर्बिटल पीरियड क्या है?
बेटा हम लोग इंटरेक्ट session के एंड में करेंगे, अगर अभी इंटरेक्ट करेंगे ना तो नुकसान हो जाएगा session का, इसलिए I am waiting for the end. वहां पर मैं आप लोग की जो भी क्वेरीज होगी आपको हेल्प जरूर करूंगा, ठीक है। अभी एक बच्चा लिख रहा है कर्नाटका कब लाओगे, सबकी हेल्प करूंगा, पहले सवाल कर लेते हैं ना, वरना क्या होगा session का फ्लो टूट जाता है बेटा। तो बहुत सारे बच्चे जो है आंसर दे रहे हैं, एब्सोल्युटली करेक्ट। तो आपको पता होना चाहिए हेलीज कॉमेट जो है 76 इयर्स में, 76 इयर्स में जो है रिपीट होता है, सामने से निकलता है, आता है। चलिए वेरी गुड, ये सवाल आपने देखा क्वेश्चन नंबर 35 आप लोग की स्क्रीन पे ये रहा। चलिए गाइस थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन ये रहा आप लोग के सामने, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल। Where is the image of an object formed in human eye? Human eye के अंदर जो इमेज है वो कहां पर फॉर्म हो रही होती है? तो एब्सोल्युटली करेक्ट, आइरिस से लाइट रे पास होती है, प्यूपिल जो है वो कंट्रोल कर रहा है, रेटिना एंड कॉर्निया, ठीक है, कॉर्निया तो रिफ्रैक्शन है, रेटिना के ऊपर बेटा जो है आके इमेज यहाँ पे फॉर्म हो रही होती है। So very good guys, next सवाल पे चलते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36 आप लोग के सामने। What is the unit of electrical potential difference? Potential difference की यूनिट क्या है? ठीक है, absolutely correct, A is the correct answer. इसकी जो यूनिट है वो वोल्ट है बेटा यहाँ पे, बिल्कुल आसान सवाल। थर्टी सेवन क्वेश्चन आप लोग के सामने, देखो ये क्वेश्चन रिपीट किया है इन्होंने, this question they have repeated in the paper, they have repeated this question. 1 kilowatt hour किसके बराबर है? तो आपको पता है 3.6 point six into ten to the power six. ये रिपीट इसलिए किया, 2018 में भी पूछ लिया, 17 में भी पूछ लिया। इतना आसान सवाल। एक और सवाल आप लोग के सामने स्क्रीन पे यहां पे निपटा। एंड नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर 38 ये रहा, which is the following is correct for x-ray? X-ray के लिए इनमें से करेक्ट क्या है? एक्सरे के लिए क्या चीज करेक्ट है? It is a beam of electrons, it is electromagnetic waves, it is positively charged particle, it is negatively charged particle. क्या है भैया, सही क्या है? तो ध्यान रखना एक्सरेज जो है ये ईएम वेव्स के अंदर काउंट किया जाता है। आपको मालूम होगा गामा रेज, विजिबल लाइट जो है, इंफ्रारेड, रेडियो वेव्स, एक पूरा इस तरह से आपको स्पेक्ट्रम पढ़ाया जाता है। सो एक्सरे जो होती है ईएम वेव्स हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल 39 सवाल आप लोग की स्क्रीन पे ये रहा।
Who was the scientist to make attempts for giving explanatory definition of element? ठीक है, तो वैसे तो मुझे लग रहा है केमिस्ट्री का सवाल है भैया, केमिस्ट्री का सवाल है, बट चलिए कोई बात नहीं, फिजिक्स के पेपर में यहाँ डाल दिया गया है। तो किसने एलिमेंट के बारे में जो है डिफाइन करना बताया था आपने को, बताओ यार। ठीक है, अब ये सवाल जो है, ये सवाल आपको जो है कंफ्यूज कर सकता है। हाँ भाई, G X U V I M R बिल्कुल सही बता रहे तू। ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन है इसके बारे में देखो यार, scientist to make attempt for giving explanatory definition of element. यार देखो, अगर देखो पहली बात तो ये फिजिक्स का सवाल तो है ही नहीं, ठीक है, फिजिक्स का सवाल तो है नहीं, ठीक है, एंड मैंने तो इस साइंटिस्ट का नाम कभी सुना भी नहीं यार, मुझे तो ऐसा लग रहा है, ठीक है, तो मुझे तो ऐसा लग रहा है मतलब मेरी जो केमिस्ट्री है बहुत वीक है, मतलब मेरी केमिस्ट्री तो वीक है, मेरे को बहुत ज्यादा पता चल गया है। तो आंसर की में भी यही आंसर दे रखा है एंड यही आंसर सही है। लेविजर जो है, लेविजर जो है that is the name. So defined an element as the basic form of the basic unit of any substance, ठीक है, तो इन्होंने जो है डिफाइन किया था। तो भैया ये तो केमिस्ट्री का सवाल है, फिजिक्स में तो आता है नहीं, कोई बात नहीं, गलती से डल गया था, आपने यहाँ पर इसका सॉल्यूशन देखा, समझा, मुझे पता चल गया मेरी केमिस्ट्री वीक है यहाँ पे देख के। फोर्टी सवाल, who discovered gamma rays? Gamma rays को किसने डिस्कवर किया था? ना ना, जॉन डाल्टन नहीं है भैया, डाल्टन का आंसर नहीं मार देना है हर जगह, ठीक है। हु डिस्कवर्ड गामा रेज, ठीक है, तो who discovered gamma rays, gamma rays किसने डिस्कवर्ड किया था, ठीक है, तो ये जो है स्पेलिंग मुझे लग रही है गलत है, विलार्ड जो है उनका नाम था, विलियार्ड, ठीक है, तो अलग-अलग जगह अलग-अलग नाम जो है ये लिख देते हैं। So the correct answer for this question is option C, इन्होंने ये डिस्कवर किया था। तो यार मैं तो ये मानूँगा कि ये दो क्वेश्चन आखिरी वाले जो है फिजिक्स के तो नहीं थे, ये केमिस्ट्री के ही क्वेश्चंस होंगे क्योंकि वहीं आपको ये पढ़ाया जाता है। सो दैट्स इट गाइस, ठीक है, ये जो है क्वेश्चंस मैं आप लोग के सामने लेके आया था। गुजरात NTSE के बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड पेपर होता है। मैंने देखा बहुत सारे बच्चे अपने अपने स्टेट का जानना चाहते हैं कि उनका कब होगा। देखो बहुत सिंपल बात बताता हूं, हमने प्लानिंग इस तरह से बनाया है कि पहला वीक जो है नॉर्थ जोन का था, ये डन, ठीक है। अभी जो है हमारा west zone चल रहा है, तो west zone में अभी तक हमने भी प्लान नहीं किया है कि कौन सा स्टेट कब कराएँगे, ठीक है। तो देखो मैं आपको बता देता हूं, कल जो है west zone में महाराष्ट्र।
महाराष्ट्र का जो है इसका पेपर बड़ा टफ आता है, इसलिए हम इसे दोबारा से कराएंगे। महाराष्ट्र का जो है 2018 एंड 2017 के पेपर्स जो है कल यहां डिस्कस करेंगे। देन इसके बाद जो है west zone के बाद बेटा हम लोग आप लोग के लिए साउथ जोन लेके आएंगे, साउथ के बाद ईस्ट लेके आएंगे। अब जैसे बच्चे पूछते हैं कर्नाटक कब आएगा, आंध्र कब आएगा, ऑब्वियसली वो साउथ में आएगा। अब कौन से दिन आएगा ये नहीं बता पाऊंगा मैं आपको, क्योंकि वो हमने प्लान, मैंने प्लान नहीं किया है इस तरह से। ईस्ट जोन जो है ऑब्वियसली बिहार जो हो गया, वेस्ट बंगाल जो हो गया, झारखंड जो हो गया, छत्तीसगढ़ जो हो गया, वो सारे ईस्ट जोन में टारगेट किए जाएंगे, वो वहां पर आएंगे। साउथ जोन में जो स्टेट है साउथ वाले बच्चे समझ सकते हैं। यहां पर जो है कल थोड़े से डिफिकल्ट सवाल कराए जाएंगे, आज इजी सवाल थे, एक अगले दिन डिफिकल्ट होंगे। सो इस फ्लो में हम लोग आप लोग के लिए करा रहे हैं। हरियाणा ntse के लिए कुछ टिप्स। हरियाणा ntse के लिए यार देखो मैं बहुत सिंपल सी बात कह सकता हूं आपको कि आपको जो है हायर लेवल का पढ़ना पड़ता है, ठीक है। तो अगर आपने हायर लेवल का कंटेंट नहीं कर रखा है तो अभी भी आप करना चालू कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर सारे लगाओ, आपको पूरा आइडिया मिलेगा। और बताओ सर 21 क्वेश्चन में एम बाय एच है, किलोमीटर बाय एच नहीं है, ठीक है, देख लेते हैं भैया, बिल्कुल देख लेते हैं। 21 इसकी जो है इस बच्चे की बात बिल्कुल सुनेंगे अपन, ठीक है। 21 क्वेश्चन में एम बाय एच है, इसे ठीक कर दिया जाए, ये किलोमीटर पर आवर जो है कर दिया जाए, करेक्शन कर दिया जाए, ठीक है बेटा, यहां करेक्शन कर दिया है, अब सही है ना, ठीक है। तो दैट इज द वे हमने उसे करेक्ट कर दिया, उसके बाद भी सुन ली। और बताओ, और किसी बच्चे की कुछ क्वेरी, ठीक है। यूपी के लिए एनसीईआरटी पढ़ो। सर दिल्ली कैसा आता है? दिल्ली के क्वेश्चंस मैंने जो है करवाए थे यहाँ पे, दिल्ली का पेपर भी सारे देखो, सारे पेपर्स इजी हैं, all papers are easy, all states are easy. Haryana, Bihar और एपी, इनके पेपर्स थोड़े से ट्रिकी और टफ आते हैं, बाकी सारे इजी हैं, बिल्कुल सारे स्ट्रेट फॉरवर्ड है बेटा, ठीक है। उत्तर प्रदेश ntse के लिए टिप्स एनसीईआरटी पढ़ो, बाकी सब बच्चों के लिए टिप्स, सा, सारे बच्चों के लिए टिप्स, कोई सा भी स्टेट का बच्चा हो, कोई सा भी स्टेट का बच्चा हो, हर बच्चों के लिए सेम टिप, ठीक है। प्रैक्टिस लॉट ऑफ क्वेश्चंस, जितना प्रैक्टिस करोगे टेम्परामेंट इंक्रीज होता जाएगा। जो आपके स्टेट का कट ऑफ है नेट पे सर्च कर लेना, उससे 10 नंबर ज्यादा लाने की ही प्रैक्टिस करो, ठीक है। तो मैं बता रहा हूं बहुत सारे जो इजी स्टेट्स होते हैं उनके कट ऑफ 180 से 185 के आसपास जाते हैं। आप टारगेट करो कि आप 190 मार्क्स स्कोर करो, ठीक है। मॉक पेपर्स के अंदर आप ये चीज स्कोर करके चेक कर सकते हैं। सर पीएनजी का फुल फॉर्म, बेटा पीएनजी का जो फुल फॉर्म हमने बाद में बताया था, पाइप्ड नेचुरल गैस, वही जो है हमें हर जगह मिल रहा है, so that is the correct answer, ठीक है। चलिए thank you, thank you, thank you. Sir mat का क्वेश्चन कौन कराते हैं? अजय सर कराते हैं, बिल्कुल भाई। 190, हाँ बिल्कुल, अरे ट्राई तो करो, क्यों नहीं आएगा। सर एमपी का कब आएगा? बेटा देख मैंने बताया तुझे west zone के अंदर एमपी आएगा। अब देख कल नहीं आएगा ये बता सकता हूं, कल नहीं आएगा एमपी का, उसके बाद जो है एमपी का भी आएगा, है ना। तो इस तरह से पेशेंस रखो।
उत्तर प्रदेश NTSE के लिए टिप्स बताएं, वो लिखी हुई, प्रैक्टिस लॉट ऑफ क्वेश्चंस, कोई और टिप नहीं है बेटा इसके अलावा। आयु के जिसके लिए पढ़ा था मेरी एज निकल गई, कोई बात नहीं बेटा, अभी भी पढ़ लो आप, कोई दिक्कत नहीं, कुछ नुकसान नहीं होगा। झारखंड का कट ऑफ बेटा मुझे स्टेट वाइज कट ऑफ याद नहीं है, आप जाके गूगल पे जो है स्टेट वाइज कट ऑफ जो है एग्जैक्ट वैल्यूज वहां पे सर्च कर सकते हो, है ना, आपको गूगल पे एग्जैक्ट वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। Thank you, thank you for joining this session. यही सारी चीजें हम लोग आप लोग के लिए लेके आए थे, ध्यान रखना इसी तरह से निरंतर जो है बेस्ट टू बेस्ट कंटेंट आप लोग को डिलीवर करते रहेंगे। And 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 इसके अलावा keep loving, keep supporting, like करते रहिए, शेयर करते रहिए एंड उन्हें हर बच्चे तक पहुंचाने की कोशिश करें। देखो हम लोग का जो है हमेशा एम क्या रहता है, आपको best to best content deliver किया जाए। हर स्टेट के पेपर्स हम आपको करा रहे हैं, ठीक है, तो ये उन बच्चों तक पहुंचना चाहिए जिनको सच में रिक्वायरमेंट है एंड वो इन सेशन से हेल्प चाहते हैं, ठीक है। एंड इसके अलावा ध्यान रखें R A live referral code जो है इसका इस्तेमाल करके आप जब भी अनअकैडमी प्लस प्लेटफॉर्म का सब्सक्रिप्शन लेंगे टेन परसेंट फी गाइज आपकी यहाँ पे रिड्यूस हो जाती है। Thank you, thank you for joining this session. वापस मिलते हैं सात पैंतालीस पे शाम को एंड वहां पर हमें ग्रेविटेशन चैप्टर आज जो है NTSE वाले बच्चों के लिए स्टार्ट करेंगे। तो अगर आप एक NTSE एस्पिरेंट हैं तो ग्रेविटेशन पढ़ने के लिए जरूर उस सेशन को अटेंड करें। Bye bye guys.